NIPER Punjab में निकाली गई है Consultant और Part Time Medical Officer की Post के लिए सात वैकेंसीज। और अगर आप लोग इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप लोग 7 दिसंबर 2021 से पहले पहले अप्लाई कर सकते हैं। So hey everyone, welcome to GovtJobKaro। और आज की वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। बेसिकली ये अपडेट NIPER के द्वारा निकाली गई है, जिसमें आपको बता रखा है कि अगर आप लोग Consultant या फिर Part Time Medical Officer की Post के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो 7 दिसंबर 2021 से पहले पहले अप्लाई कर दीजिए। बाकी इसके eligibility criteria जानने के लिए आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो के दौरान हम लोग सारी यही डिस्कशन करने वाले हैं। होप सो आपको इस वीडियो के थ्रू सारी क्लैरिफिकेशन मिल जाएगी।
सो, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये नोटिस निकाला गया है National Institute of Pharmaceutical Education and Research के द्वारा, यानी कि NIPER के द्वारा, जिसमें आपको बताया गया कि Consultant plus Part Time Medical Officer की Post के लिए सात वैकेंसीज निकाल रखी हैं। तो ये स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, इस तरीके से आपके वैकेंसीज डिवाइड की गई, जैसे कि Consultant स्टोर्स एंड परचेज में एक वैकेंसी है, Consultant सिक्योरिटी के लिए एक वैकेंसी है, Consultant इंटरनल ऑडिट के लिए एक वैकेंसी है, Consultant एडमिनिस्ट्रेशन के लिए एक वैकेंसी है, Consultant एकेडमिक्स एंड एग्जामिनेशन के लिए एक वैकेंसी, Consultant इंजीनियरिंग के लिए एक वैकेंसी और Part Time Medical Officer के लिए एक वैकेंसी निकाली गई है। इसमें आपको पहले मैं बता दूं तो फिक्स रेन्यूमरेशन मिलेगी आपको Consultant 1 टू 3 तक, मतलब इंटरनल ऑडिट तक, तो आपको यहाँ पर 20,000 से लेके 35,000 के बीच में मिलेगा और ग्रेड पे आपका 1500 यानी कि 1500 रुपये तक का रहेगा। ठीक है, देन हम बात करेंगे Consultant एडमिनिस्ट्रेशन से लेके इंजीनियरिंग तक, इसके लिए आपको 35 से 60 हज़ार के बीच में इनकम मिलेगी और 3000 तक का ग्रेड पे आपको रहेगा। ठीक है, Part Time Medical Officer के लिए आपको 30 से 20 हज़ार के बीच में रहेगा सारी चीज़ें, और ये सारी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। एज लिमिट 65 ईयर्स तक होनी चाहिए, उससे बड़ी जितनी भी उम्र सीमा है वो अलाउ नहीं किए जाएंगे और ना ही उनको ये अलाउ किया जाएगा कि वो application फॉर्म भर सकें। देन 7 दिसंबर 2021 तक शाम को 5 बजने से पहले पहले आप इनके लिए जो है application फॉर्म फिल कर देंगे, तभी आपके application फॉर्म रिसीव, रिसीव किए जाएंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। तो यही चीज़ें जो हैं आपको बताई गई हैं इस फॉर्म में। आई होप आपको अब क्लियर हो गया होगा कि क्या क्या चीज़ें हैं और कब तक आप लोग application फॉर्म भर सकते हैं।
तो ये थी आज की हमारी latest information regarding government job. I hope आपको वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव प्लस बेनिफिशियल लगी है। अगर आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगी है तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। साथ के साथ ऐसे ही लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप पे, या फिर आप लोग हमें डायरेक्टली कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं हमारे व्हाट्सएप नंबर के थ्रू, जो कि आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So thank you so much for watching this video and have a nice day.